दोस्तों तरह खंड की महलाओं के हातों में बीजेपी का जंडा है गले में बीजेपी का पट्टा है और दिल में बीजेपी के लिए नफरत है और मुँपे ये नारा है कि इस बार एक भी वोट बीजेपी को नहीं दिया जाएगा दरसल ऐसा क्यों हो रहा है और ये महलाओं किस लिए गुसे में है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ आप खुद सुनिए कि ये महलाओं जो हातों में बीजेपी का जंडा लेकर है गले में बीजेपी का पट्टा भी पहन कर है लेकिन उसके बावजूत कह रही है कि इस बा बाद में आपको बताता हूँ कि दरसल पूरी खबर क्या है रोड तो आज आ रखेंए आप इस अनुलिम बलूनी जी कुछ नहीं होता है अब तक रोड है रास्ता है क्यों आपका गाउं तो बलूनी जी ने गोल लिया हुआ है तो वहां पर भी कास होगा है नहीं कुछ नह आप लोगों का कहना है कि यहां पर रोड नहीं तो बोड नहीं देकिन जैसे कि आपका गाउं जो यहां पर दाल भी सेन पड़ता है और यह ठीक बोड गाउं की पूर भी घ्र मारी पिकास शॉता है जो नहीं कुछ नहीं तो नहीं नहीं है कि यह थिता के लिए कम रहें लेते रहें और इंदे को आपका सब्सक्राइब में जाए पर खाल देखी है प्रत्ता देखी है तो मिनाट पे अमारी बादी चीदे चले जए जए दो प्यांस तो वीडियो देख लिए आपने ये वीडियो उतरा खंड का है बीजेपी का जंडा लेकर हातों में गले में बीजेपी का फट्टा पहन कर ये महलाएं आई थी बीजेपी के समर्थक बनकर केंके बात सुनी जाएगी लेकिन जो विधायक है जिनों ने इस गाओं को गोध लिया है दर असल वो कुछ काम नहीं कर रहे हैं महलाएं बता रही है कि मोधी जी के नाम पर वोट लिया जाता है और किया कुछ नहीं जाता है रोट खराब है गाओं में कुछ भी ऐसा नहीं है जिसके वज़े से ये लोग खुस हो पाए अब इस वीडियो को टुइट करते है विनोत कापड़ी ने लिखता है उतरा खंड से आया भाजपा कारेकरताओं का ये वीडियो नरिंदर मोधी जी को जरूर देखना चाहिए मोधी के नाम पर वोट लेते है और करते कुछ नहीं है विनोत कापड़ी आगे लिखते है हाथ में बीजेपी का जंडा और मुह में बहुत हुआ अब अब नहीं देंगे मोधी के नाम पर वोट मानने भी मताना यह बिनोत काफी है जो इस वीडियो को टूइट करते हैं दरसल यह वीडियो जो था वो महलाओं का गुस्सा देखने को मिला बीजेपी के खिलाप कुछ हाथ में BJP का जंडा लेकर है देखने में लगेगा कि ये महलाएं BJP के समर्थक है लेकिन जब लोग वीडियो देखेंगे और वीडियो में महलाएं जो कुछ बता रही है जब उसे सुनेंगे तो पता चलेगा यहाँ पे मामला तो कुछ और है मामला बिलकुल उसका उल्टा है जो वीडियो में आपने देखा है लेकिन आप अपनी राए इस खबर के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर दीजे एक तरफ BJP 400 पार का नारा दे रही दूसी तरफ लोग बता रहे कि हम एक भी वोड BJP को देने वाले नहीं